हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों इस टाइम पे फ़्लिपकार्ट और अमेज़ोन पर सेल लाइव है और यहाँ पर आपको जो है इस वक्त भारी छूट मिल रही है, काफ़ी तगड़ी छूट देखने को मिल रही है स्मार्ट वॉचेस, स्मार्टफोन, एयरबड्स, इन सारी चीज़ों पर। तो दोस्तों आज की इस video में हम boat storm call 3, storm call 3 plus और boat wave Sigma 3 का कंपैरिजन करेंगे कि इन तीनों वॉचेस में क्या फ़र्क है, क्या एक जैसा है, कौन सी वॉच लेनी चाहिए। तो दोस्तों देरी ना करते हुए जल्दी से video को शुरू करते हैं और video इन्फॉर्मेटिव लगे तो video को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों ये है वो smart watch boat storm call 3। काफ़ी ज़्यादा इस वक्त सेलिंग स्मार्ट वॉच है, काफ़ी ज़्यादा बाय कर रहे हैं लोग इसको। तो बाकी फीचर्स वगैरह तो आप देख ही चुके होंगे, बस हम इनमें फ़र्क देख लेते हैं क्या क्या है और एक जैसा क्या क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम प्राइस की बात करें तो ये Storm Call 3 जो है नौ सौ निन्यानवे रुपये की है और प्लस जो है एक हज़ार उनचास की है और सिग्मा 3 जो है एक हज़ार निन्यानवे रुपये की है। तो पचास पचास सौ सौ रुपये का फ़र्क है। अब इसके अलावा हम डिज़ाइन की बात करें इनके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो Storm Call 3 है कुछ इस तरह की डिज़ाइन है। यहाँ पर माइक दिया है, यहाँ पर इसका क्राउन दिया है। कॉल 3 प्लस है, यहाँ पर आपको बीच में इसका जो क्राउन है देखने को मिलेगा, यहाँ पर इसका जो है माइक देखने को मिलता है। और अगर हम कॉल 3 की बात करें तो इसका जो क्राउन है थोड़ा ऊपर कर दिया गया है और यहाँ पर इसका माइक है। और wave Sigma 3 की बात करें तो यहाँ पर माइक नहीं दिया, माइक इस साइड में है और यहाँ पर इसका क्राउन दिया गया है। तीनों का थोड़ा थोड़ा शेप बिल्कुल अलग लगेगा आपको। ये तो डिज़ाइन हो गई, डिज़ाइन में बिल्कुल डेफिनेटली थोड़ा थोड़ा माइनर सा फ़र्क है। बाकी फीचर्स की बात, इस स्मार्ट वॉच में नेविगेशन मिलता है तो तीनों स्मार्ट वॉचेस में मिलता है और कोई ख़ास फ़र्क इन तीनों वॉचेस में नहीं है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इनके स्क्रीन साइज़। अब आप देख सकते हैं ये जो boat wave Sigma 3 है इसका स्क्रीन साइज़ है 2.01 और Boat Storm Call 3 इसका स्क्रीन साइज़ है 1.83 और प्लस जो है इसका स्क्रीन साइज़ जो है 1.96 इंच। सबसे बड़ा डिस्प्ले है इस सिग्मा का 2.01 है, दूसरा साइज़ जो है इसका है 1.96 है और तीसरे नंबर पर ये वाली आती है 1.83 इंच की। डिस्प्ले साइज़ इसमें छोटा बड़ा है, डिस्प्ले साइज़ में फ़र्क है और इनकी डिज़ाइन में भी फ़र्क है। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन साइज़ दिया हुआ है। अब यहाँ पर अगर हम ये वाला स्क्रीन साइज़ चूज़ करते हैं तो हमें ये Storm Call 3 देखने को मिलेगी। अगर हम 49.7 mm को चूज़ करते हैं तो हमारी वॉच जो है चेंज हो जाती है, boat storm call 3 plus हो जाती है। और अगर हम इसी स्मार्ट वॉच के साइज़ को थोड़ा और बड़ा करेंगे, 51 करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वॉच चेंज हो गई, boat wave Sigma 3। बस यहाँ पर जो मैंने अभी पहले आपको डिफरेंस बताए थे बस वही है, इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है। आपको तीनों वॉचेस में एक ही फीचर देखने को मिलेंगे। आप देख लीजिए ये वाली है, इसमें टर्न नेविगेशन और ये क्यू आर ट्रे, क्रेस्ट ऐप और ये D I Y watch face, Bluetooth calling और बोट कॉइन्स और ये तीनों स्मार्ट वॉचेस की जो ऐप है बोट क्रिस्ट नाम से जो ऐप आती है वही है। अब दूसरी स्मार्ट वॉचेस की बात करें, दूसरी स्मार्ट वॉच की बात करें तो उसमें भी वही सारे फीचर हैं जो पहली वाली में थे, बस फ़र्क कहाँ आ जाता है यहाँ पर डिस्प्ले साइज़ में, यहाँ पर, और इसके अलावा कहीं भी कोई फ़र्क नहीं है। इन तीनों स्मार्ट वॉचेस में सिर्फ तीन फ़र्क हैं, पहला डिज़ाइन, दूसरा प्राइस और तीसरा डिस्प्ले, बाकी सब कुछ सेम है। तो अब दोस्तों आपको फैसला करना है कि आपको वॉच कौन सी लेनी है। तो अगर आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं कि कौन सी वॉच खरीदी जाए तीनों में से, तो तीनों एक ही स्मार्ट वॉच है, बस प्राइस थोड़ा सा अलग-अलग है और डिस्प्ले साइज़ है। तो अगर आपको बड़ा साइज़ चाहिए तो आप ये वाली बाय कर सकते हैं, और उससे थोड़ा छोटा साइज़ चाहिए तो आप ये वाली बाय कर सकते हैं Storm Call 3 plus, और अगर उससे छोटा साइज़ चाहिए तो आप जो है ये वाली जो है बाय कर सकते हैं। फीचर सब में एक जैसे हैं और डिटेल में इसका जो रिव्यू है दोस्तों वो तीन तारीख के बाद ही होगा, क्योंकि मैंने जो ऑर्डर की है तो वो तीन तारीख के बाद ही आ पाएगी, तो इसलिए आपको वो तीन तारीख के बाद मिलेगा इसका डिटेल रिव्यू। फ़िलहाल मैंने आपको इनका जो डिफरेंस था इनमें तीनों में आपस में वो मैंने आपको बता दिया, अब इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। मेरा सजेशन ये है कि आप जो है ये वाली बाय करिए Storm Call 3 plus, क्योंकि सबसे लेटेस्ट यही है। तो दोस्तों ये था इन तीनों वॉचेस में डिफरेंस, तीनों वॉचेस का कंपैरिजन। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें।